हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि Laravel के अंदर खुद के validation rule कैसे बना सकते हैं, या फिर आप ये कह सकते हो कि देखने वाले हैं Laravel के अंदर Custom validation rules कैसे बना सकते हैं। बट उनसे पहले आपके पास एक Question आएगा कि validation rule होते क्या हैं, पहले ये बताओ, बाकी सारी बातें बाद में मैं आपको समझाता हूं। Laravel के अंदर जब एक इनपुट फील्ड के ऊपर वैलिडेशन अप्लाई करते हैं ना, तो उसका एक टाइप होता है कि मिनिमम टाइप की वैलिडेशन लगानी है, मैक्स टाइप की, रिक्वायर्ड टाइप की, ईमेल टाइप की, न्यूमेरिक टाइप की, स्ट्रिंग टाइप की। जो ये टाइप्स होती है इन्हीं को रूल्स बोला जाता है। जैसे कि ये यूजर नेम के ऊपर लास्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोगों ने रिक्वायर्ड टाइप की वैलिडेशन लगाई थी, मिनिमम टाइप की, मैक्सिमम टाइप की। इन्हीं को रूल बोला जाता है कि ये रिक्वायर्ड रूल है, ये मिन रूल है, ये मैक्स रूल है, ये ईमेल रूल है, इस तरीके से। सो, जिस टाइप की वैलिडेशन लगाते हैं उसी को बोला जाता है कि ये validation rule हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, आ गया समझ में। अब बात आती है कि Custom validation का यहाँ पे क्या मतलब है। अच्छा, उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, ये हमारी Laravel की प्लेलिस्ट है और ये प्लेलिस्ट आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है Laravel की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज के अंदर। पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जल्दी ही ये वाली पूरी प्लेलिस्ट कंप्लीट कर दूंगा। अभी 17 पार्ट्स आ चुके हैं। ऑल राइट, हम लोगों ने ये चीज तो देख ली कि रूल्स क्या होते हैं। रूल्स का मतलब है कि वैलिडेशन किस टाइप की है, बट कस्टम रूल का मतलब ये है कि बहुत बार ऐसा होता है जो आप लोग वैलिडेशन अप्लाई करने की कोशिश करते हो वो अवेलेबल ही नहीं होती है Laravel के अंदर। वैसे तो बड़ी सारी सारी टाइप की होती है कि मिनिमम वैल्यू के लिए लगा सकते हैं, मैक्स के लिए, इक्वल वैल्यू के लिए एग्जिस्ट चेक कर सकते हैं, न्यूमेरिक होनी चाहिए, स्ट्रिंग होनी चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर्स होनी चाहिए, बहुत सारी टाइप की वैलिडेशन पहले से दी हुई है। बट स्टिल बहुत बार ऐसा हो सकता है कि आपको कोई यूनिक, कोई अलग टाइप की वैलिडेशन लगानी हो जो अवेलेबल ही ना हो Laravel के अंदर, तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, राइट। सो उसके लिए बनाए जाते हैं हमारे खुद के validation rule, या फिर आप कह सकते हो Custom validation rule. अब मान लो एक मैं एग्जांपल देके बताता हूं आपको। आप चाहते हो कि जो सिटी है ना, ये बस कैपिटल लेटर के अंदर ही होनी चाहिए, मिनिमम जो स्मॉल लेटर्स होते हैं उस टाइप की होनी नहीं चाहिए। जब भी इसके अंदर कोई लेटर डाले तो मान लो वो दिल्ली डाल रहा है इस टाइप से, तो ये वाला एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए, इस पे वैलिडेशन एरर आना चाहिए, यही चलना चाहिए दिल्ली कैपिटल वाला ही। अब उसके लिए एक रूल कैसे बना सकते हैं, कस्टम रूल बोले या फिर खुद का रूल बना, आ, कैसे बना सकते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, इससे आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। आपको पता चल गया validation rule क्या होता है, Custom validation rule क्या होता है। अब Custom validation बनाते कैसे हैं मैं आपको दिखाता हूं। सो, सबसे पहले कमांड लाइन के ऊपर जाओ, यहाँ पे लिखो PHP artisan make and then rule लिखना है आपको यहाँ पे, और स्पेस देके रूल का नाम। जैसे कि मैं यहाँ पे रूल का नाम लिखना चाहता हूं अपर केस, ठीक है। अब अपर केस का मतलब मैं वैसे तो आप, आप कुछ भी रख लो, अपर केस रख लो या फिर अपर केस वैलिडेशन रख लो, अपर अपर केस रूल रख लो, जो भी आपको रखना है, बट मैं यहाँ पे अपर केस रख रहा हूँ। इससे साफ साफ पता चल रहा है कि जो हमारी इनपुट रहेगी वो अपर केस के अंदर हमें चाहिए। तो मैं यहाँ पे कर दूंगा एंटर। जैसे मैंने एंटर करी तो आप यहाँ पे आके देखोगे कि एक फोल्डर, ऐप वाले फोल्डर के अंदर एक इंटरनल फोल्डर क्रिएट हो गया जिसका नाम है रूल्स, और उसके अंदर एक फाइल बन गई है अपर केस करके। इसके अंदर कुछ तो कोड लिखा हुआ है। अगर हम लोग इसको समझने की कोशिश करें, सबसे पहले बताया गया कि भाई ये हमारा रूल है वैलिडेशन का, ठीक है, इस तरीके से ये रूल्स नेम स्पेस है, इसके अंदर वैलिडेशन का रूल है, देन इसको, इस क्लास को इंप्लीमेंट करा गया, ठीक है, इस नेम स्पेस को। यहाँ पे एक फंक्शन है, इस फंक्शन के अंदर हमें हमारी वैलिडेशन लिखनी है कि क्या वैलिडेशन अप्लाई करना चाहता है। अभी तो बस इसका नाम दिया है ना, अब नाम तो कुछ भी लिख सकते हैं, A B C case, X Y Z, कुछ भी लिख सकते हैं, बट इसका लॉजिक क्या रहेगा, किस केस के अंदर ये एरर थ्रो करेगा, वो हमें यहाँ पे लिखना है अभी। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ इफ, कि अगर जो मेरा यहाँ पे डॉलर वैल्यू, जो यहाँ पे मेरी वैल्यू आ रही है, ये वाली वैल्यू आएगी, ठीक है, ये इक्वल नहीं है, नॉट इक्वल टू वैल्यू। अब मैं यहाँ पे डॉलर, ठीक है, और इसके आगे मैं लगा देता हूं अपर केस। यहाँ पे एक पीएचपी का फंक्शन होता है खुद का, जो कि केसेस को अपर केस में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा S T R and to upper, ठीक है, ये फंक्शन होता है। अब इसके अंदर बेसिकली क्या चेक हो रहा है, ये चेक हो रहा है कि जो हमारी वैल्यू है उसके सारे के सारे जो करेक्टर्स हैं वो अपर केस के अंदर ही होने चाहिए, ये इसमें चेक करेगा। अगर ये फॉल्स हुई नहीं है अपर केस के अंदर, तो यहाँ पे एक एरर थ्रो कर देगा। इसके अंदर हमें क्या करना है, डॉलर फेल, ठीक है, ये इसका एक क्लोजर है, ये एक मेथड है, ये हमें यहाँ पे रन करना है एज अ फंक्शन। और इसके अंदर हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि द, ठीक है, कॉलन एट्रीब्यूट, यानी कि जो उस एट्रीब्यूट का नाम रहेगा, यहाँ पे आपको लिखना है A double T R I B U T attribute, ठीक है, यानी कि इससे कॉलन से पहचान करता है कि इसको ना वो डॉलर एट्रीब्यूट, जो उस एट्रीब्यूट का नाम होगा वो अपने आप उठा लेगा फॉर्म से, जो फॉर्म होता है हमारा, उससे रिप्लेस कर देगा, ठीक है। बिकॉज देखो जब भी हम लोग यहाँ पे वैलिडेशन लगाते हैं तो क्या आता है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अच्छा ये मैं सर्वर को रन करके दिखाता हूँ आपको। ये हमने सर्वर रन करा, देन इसको सबमिट करेंगे। अच्छा देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना द ईमेल, ठीक है, तो ये ईमेल इस फील्ड का नाम होता है, अपने आप यहाँ से उठा लेता है। अगर इसका फील्ड का नाम होता है लेट से फोन नंबर, तो ये फोन नंबर उठा लेता। तो इसी कॉलन एट्रीब्यूट से ये समझ में आएगा, इसको कोड को ये समझेगा कि कॉलन के बाद जो भी एट्रीब्यूट है उसका नाम मुझे बताना है, ठीक है, ये आ गया। देन द एट्रीब्यूट मस्ट, अच्छा ये कॉलन के अंदर ही आएगा, must be in upper case, ठीक है, जो भी आप उसके अंदर लिखना चाहो वो उसके अंदर आप यहाँ पे बता सकते हो। देन हम लोग यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देंगे एंड दैट्स ऑल। अब जब मैं ईमेल वाली यहाँ पे वैलिडेशन अप्लाई करूंगा ना, यहाँ पे जैसे कि स्किल की, नेम की, ये सारी वैलिडेशन अप्लाई कर रखी हैं, सेम इसी तरीके से जब मैं यहाँ पे सिटी वाली वैलिडेशन है तो इसके अंदर मैं अपर केस डाल दूंगा वहां पे इस तरीके से, ठीक है, ये अपर केस हम लोग वहां पे मेंशन कर देंगे। सो, अब मैं यहाँ पे आता हूँ, स्किल्स तो हमारे पास है नहीं एक्चुअली, देखो तीन ही फील्ड है, यूजर नेम, ईमेल और देन सिटी, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ठीक है। सो ये हम लोगों ने हटा दिया फील्ड, इसको स्किल्स को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। तो जो ईमेल है ना, ये क्या रहेगी, रिक्वायर्ड के साथ साथ यहाँ पे अपर केस के अंदर भी आनी चाहिए, ठीक है। और अपर केस का हम लोग रूल यहाँ पे बना चुके हैं, सर्वर हमारा स्टार्ट है, परफेक्टली काम करना चाहिए। अब मैं यहाँ पे आता हूँ एंड देन मैं इसके अंदर लिखता हूँ, मैंने लिख दिया जयपुर। जैसे मैं जयपुर लिखूंगा, ऐड न्यू रूल करूंगा, तो इसने क्या बोला, the city field must be in upper case, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर आप ये चाहते हो कि जो आपको यहाँ पे मैसेज दिख रहा है ये हम लोग कस्टम बनाना चाहते हैं, जो डिफॉल्ट मैसेज है वो नहीं दिखाना चाहते, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आप लोग आपका खुद का कस्टम मैसेज भी लिख सकते हो। आप ये वाला मैसेज नहीं दिखाना चाहते, राइट, तो आप लोग क्या कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने ईमेल मैक्स वगैरह के लिए कस्टम मैसेज डिक्लेयर करे थे, सेम इसी तरीके से एक और यहाँ पे रूल बना सकते हो कि जो सिटी रूल कह रहा हूं मैं, रूल तो बन चुका है, इसके लिए रूल के लिए कस्टम मैसेज डिक्लेयर करना चाहते हो तो city dot upper case and then यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि आ, आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो city should be in upper case only, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, देन इसको एक बार के लिए रिफ्रेश करेंगे, देन मैं यहाँ पे कुछ भी डाल दिया मैंने और यहाँ पे आता हूँ तो यहाँ पे लिखा है city should be in the upper case only. तो इस तरीके से आप लोग इसका कस्टम मैसेज भी डिक्लेयर कर सकते हो, राइट। एंड लास्ट में इंटरव्यू क्वेश्चन, पहली चीज कमांड पूछी जा सकती है कि validation rule की कमांड बताओ, validation rule होते क्या हैं, कैसे बना सकते हैं, एक एग्जाम्पल पूछा जा सकता है यहाँ पे, and that's all. Thank you so much. इसमें कुछ डाउट है, कुछ कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। एंड प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलना। Thank you guys, thank you so much.